कई लोग क्या करते हो, बालों में ऑयल नहीं करते हो, ऑयल नहीं लगाते हो बालों में, नहीं बाल चिपचिपे हो जाएंगे, बाल टूट जाएंगे, वो ना बहुत तरह की प्रॉब्लम होती है ऑयल लगाने में। लेकिन क्या आप जानते हो कि जितना ज़्यादा ज़रूरी हमारे लिए फल फ्रूट विटामिन कैल्शियम होता है, उतने ही ज़्यादा ज़रूरी हमारे लिए ऑयल भी होता है। जी हाँ, आज मैं इसी टॉपिक पे बात करने वाली हूँ आप लोगों से, तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा, तभी आप सब सही से समझ पाओगे। और मैं नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। कि आप ये ऑयल लो वो ऑयल लो, ऐसा कुछ नहीं होता। जो आप ऑयल लगाते हो वही ऑयल आप लगाओ, लेकिन लगाने का तरीका आना चाहिए। आप लोग को ना बहुत सारी कंफ्यूजन होती है कि कौन सा ऑयल ले, ये ऑयल ले, कोकोनट ऑयल ले, ये ऑलिव ऑयल ले, क्या ले। इस वीडियो में ये बताते हैं, उस वीडियो में ये बताते हैं, तो कोई ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। इस वीडियो में आपकी सारी कन्फ्यूजन दूर होने वाली है। आप कोकोनट ऑयल ले सकते हो, ऑलिव ऑयल ले सकते हो, बादाम का तेल ले सकते हो, नीम का तेल ले सकते हो, तिल का तेल ले सकते हो, सरसों का तेल ले सकते हो। आप जो भी ऑयल यूज़ करते हो अपने बालों में, जो भी कोई भी ऑयल ले सकते हो आप। जी हाँ दोस्तों, कोई भी ऑयल ले सकते हो। ये कोई सा ऑयल वेस्ट नहीं होता, आप जो यूज़ करते हो वही सबसे ज़्यादा बेस्ट है।
चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने गर्म पानी ले लिया है। गर्म पानी में एक कटोरी डाला है, उसमें हमने जो ऑयल हम यूज़ करेंगे वो ऑयल डाला है। हमने यहाँ नारियल का तेल डाला है। आप चाहे जो आपको सूट करता हो, जो आप लगाते हो वही लगाना। और इसको अच्छी तरह से ढक दिया था, 10 मिनट के लिए छोड़ दिया था। 10 मिनट बाद फिर अप्लाई करेंगे अपने बालों पे। बालों में हम अच्छे से कंघी कर लिए थे और कंघी करके बाल सुलझाने के बाद अपने बालों पे यूज़ करेंगे और अच्छे से सर्कुलर मोशन में मसाज करते हुए अप्लाई करेंगे। तेल लगाने से ना आपके बालों को पोषण मिलता है। तेल में कई तरह के विटामिन्स होते हैं और शैम्पू से आपके बाल ना काफ़ी ड्राई हो जाते हैं, तो ऑयल आपके बालों में नमी देता है। ऑयल लगाने से आपके स्कैल्प को ना रूखापन से बचाता है स्कैल्प को, और जिससे आपको आपके बालों का टूटना कम होता है, बालों का झड़ना कम होता है। तेल लगाने से आपके बालों में डैंड्रफ की समस्या धीरे धीरे करके ख़त्म हो जाती है। शैम्पू करने से पहले ना एक बार अपने बालों में तेल ज़रूर लगाएं। तेल की मालिश बालों को ना मजबूत करता है, डैमेज बालों को ट्रीट करता है, इसका टूटना कम करता है। बालों की मालिश से आपके स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन बेहतर होता है, जिससे आपके बालों का कंडीशन भी अच्छा होता है धीरे धीरे करके, तो ज़रूर लगाएं। और तेल लगाने के बाद आप हॉट टॉवेल लेना ना भूलें। हॉट टॉवेल पता ही होगा आप लोगों को, नहीं पता है तो मैं बता देती हूँ। गर्म पानी में तौलिया को डिप करके अच्छे से फिर अपने बालों में 10 मिनट के लिए छोड़ देना है और 10 मिनट बाद हटा लेना है। इससे आपके बाल ना झड़ना कम हो जाएंगे।
और आपको ना बिल्कुल फील नहीं होगा कि आपने ऑयल लगाया है, बहुत अच्छे से काम करेगा और झड़ना बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। चिपचिपा चिपचिपा आपके बाल को नहीं होने देगा ये हॉट टॉवल लेने से। तो फिर चलिए, फिर हमारा ऑयल हो चुका है, 10 मिनट हो चुके हैं मसाज करते करते। फिर 10 मिनट के बाद मिलते हैं। आप लोग से निवेदन है, प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो आप लोग लाइक किया करो, सब्सक्राइब किया करो, अपने फ्रेंड के साथ शेयर किया करो। और 10 मिनट हो चुके हैं, 10 मिनट के बाद देख सकते हो हमने हॉट टॉवल ले लिया है और ये 20 मिनट तक अपने बालों में लगा के छोड़ देना है। और मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।